हड्डियों और जोड़ों से आ रही कट कट की आवाज़, घुटने और जोड़ों का ग्रीस सूख जाना, कमर दर्द और नस का दब जाना, साइटिका और पिंडलियों में दर्द का होना, कंधे में, हाथ पैर में दर्द बना रहना, ये सारी जो समस्याएँ हैं वह अक्सर ही वात रोग से प्रभावित होती हैं। यानी कि अगर आपके शरीर में कहीं पर भी दर्द और सूजन है ना, तो समझ जाइए कि आपको या तो वात रोग हो गया है या फिर होने वाला है। आपके घुटनों और जोड़ों में अगर हमेशा दर्द और सूजन बनी रहती है, अगर आपके घुटनों और जोड़ों का ग्रीस सूख जाता है जिससे कट कट की आवाज़ आने लगती है, उठने बैठने चलने फिरने में काफ़ी परेशानी होती है, साथ ही साथ कैल्शियम की कमी हो जाती है बॉडी में, जिससे हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और हड्डियों में भी दर्द होने लगता है। शरीर का जब यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जिस कारण से भी बॉडी में पेन होने लगता है और बढ़े हुए यूरिक एसिड के कारण आपको गाउट की समस्या हो जाती है, गठिया की समस्या हो जाती है। जो दो हड्डियां होती हैं जहां पर संधि होती है, दोनों हड्डियों का मिलान होता है, वहां पर आपको ज़्यादा दर्द सूजन बनी रहती है। तो आइए जानते हैं कि इस समस्या को कैसे दूर करेंगे, वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से। अगर आप घर बैठे ही अपनी इस समस्या को दूर करना चाहते हैं, इस गठिया रोग को, इस बात रोग को दूर करना चाहते हैं, घुटनों और जोड़ों के दर्द और सूजन को दूर करना चाहते हैं, तो हमारे बताए हुए अनुसार आप प्रयोग कीजिएगा, आपको वास्तव में आराम मिलेगा। तो आपको करना क्या है, इसमें कुछ औषधियाँ लेनी है जो बहुत ही आराम से आपके किचन में मौजूद होती हैं। एक दो जड़ी बूटी आपके आसपास मिल जाएगी जंगलों में या फिर आपके खेत खलिहानों में, और एक दो जड़ी बूटी ना अगर नहीं मिलती वह पंसारी के यहाँ से आराम से मिल जाएगी। इसमें चार पांच जड़ी बूटियाँ मैं यूज करने वाला हूँ जो आपकी वास्तव में पूरी बॉडी के दर्द और सूजन को गायब करके आपको बिल्कुल रिलीफ देगा। तो आपको करना क्या है, मेथी दाना लेना है 20 ग्राम, जो कि हर किचन में हर घर में मौजूद होता है। मेथी दाना 20 ग्राम, सौंठ आपको लेना है 10 ग्राम, सुरंजान मीठी ये पंसारी के यहाँ से मिल जाएगा, तो सुरंजान मीठी लीजिए 50 ग्राम, और मकोई का पंचांग, मकोई जो है ना वह सब जगह खेतों में खलिहानों में नम वाली और छाया वाली भूमि पर ये आराम से मिल जाता है। तो मकोई लीजिए यहाँ पर 50 ग्राम। ये कुछ औषधियाँ जो मैंने बताई हुई हैं, इन औषधियों को आपको ले लेना है। लेने के बाद इसको अच्छे से कूटिए, पीसिए और महीन करके चूरन बना लीजिएगा। फिर आपको करना क्या है, इन सभी जड़ी बूटियों के बनाए हुए चूरन को आप एक कांच के डिब्बे में बंद करके रखिए। अब इसे कैसे सेवन करना है आइए जान लेते हैं। सेवन करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ज़्यादा खट्टे पदार्थों का सेवन नहीं करना है, आपको बादी वाली पदार्थों का सेवन नहीं करना है, जैसे कि खट्टा दही, आप चावल, भिंडी, अरबी, बैगन, ये जो चीज़ें हैं ना जो वात प्रकोप को बढ़ाती हैं, उसका सेवन बिल्कुल नहीं करना। और साथ ही साथ हो सके तो मीठा भी नहीं खाना है। और इस, इसके साथ ही साथ परहेज तो आपको करना ही करना है, साथ ही साथ आपको इस चूर्ण का प्रयोग करना है। चूर्ण को कैसे सेवन करना है, आप जब भी खाना खाएं तो खाना खाने के बाद सुबह शाम रोज़ाना आधी से एक चम्मच इस चूर्ण को एक घंटे बाद प्रयोग करें, यानी कि खाना खाने के एक घंटे बाद एक एक चम्मच सुबह शाम इसका सेवन करते हैं तो देखेंगे कि आपके सभी प्रकार के दर्द और सूजन को यह चूर्ण गायब कर देता है। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही ईजी तरीका है और ना तो आपको कोई महंगी महंगी दवा खाने की ज़रूरत है, ना पेन किलर खाने की ज़रूरत है और ना ही आपको कोई ज़्यादा समस्या का सामना करना है। कुछ ही दिनों में आपके घुटनों का दर्द, कमर दर्द और आपके नस का दब जाना, नसों का ब्लॉकेज, साइटिका पेन, ये सारी समस्याएं जो हो रही हैं ना वो ख़त्म हो जाएंगी। यूरिक एसिड बिल्कुल कंट्रोल में आ जाएगा, आपकी कैल्शियम की वृद्धि हो जाएगी, हड्डियां मजबूत हो जाएंगी और घुटने और जोड़ों का जो ग्रीस सूख गया वो दोबारा बनेगा, घुटने और जोड़ों में दर्द भी नहीं होगा। लेकिन इसको एक दो दिन खाने में फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप सोचें कि एक दो दिन में ही आराम मिल जाए, तकरीबन आपको इसको महीने डेढ़ महीने सेवन करना पड़ेगा, तब आपको पूरा फ़र्क देखने को मिलेगा। तो ये छोटी सी जानकारी दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ चैनल बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार।